Entertainment जगत को देख कर तो साफ पता चलता है कि प्यार अंधा होता है तब ही तो Bollywood स्टार्स सभी barrier को तोड़ते हुए अपने से आधी उम्रवाली हसीनाओं को अपने life partner के लिए चुनते हैं और फिर उनसे शादी करके हमेशा हमेशा के लिए उन्हें अपना हमसफर बना लेते है तो वहीं दूसरी तरफ Bollywood इंडास्ट्री में ऐसे भी कई स्टार्स मौझूद हैं जिन्होंने अपनी बेटी की उम्र की लड़की के साथ शादी की है तो आखिरकार कौन-कौन से है वो अभिनेता और कितना फासला है उनकी पतनी और उनके बीच में आईए जानते हैं एक अब जल्द ही निकाह कबूल करने वाले हैं जीहां बताया जा रहा है कि ये दोनों काफी समय से एक दूसरे के साथ लिविन रिलेशन्शिप में हैं और अब जल्द ही इस रिष्टे को एक नाम देने वाले हैं बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता फरहान अख्तर भी इनहीं में से एक हैं जिन्होंने अपने से कम उम्रवाली लड़की के साथ शादी की हैं जीहां बता दे कि इन्होंने 19 फरवरी साल 2022 को अभिनेतरी शिवानी दांडेकर को हमेशा हमेशा के लिए अपना जीवन बनाया है जो इन से पूरे आठ साल में उम्र की छोटी है पर फिर भी ये दोनों अपनी हैपी मेरेड लाइफ बहुत ही जादा खुशाल तरीके से जी रहे हैं पर फिर भी दिल्चस्प बात तो ये है कि दोनों अपनी शादी के इतने साल बाद आज भी खुशाल तरीके से अपनी शादी शुदा जिन्गी जी रहे हैं इसलिए तो इन दोनों के फैंस इन्हें प्यार से सेफीना बुलाते हैं बॉली वुड के खलनायक संजे दद भी इन्हीं में से एक हैं जिन्होंने अपनी बेटी की उमर वाली लड़की के साथ शादी की है जिहां इन्होंने साल 2008 में एक्स्ट्रा सा मानिता दद के साथ शादी की थी आपको बता दें संजे और मानिता के बीच 19 साल का फासला है इसलिए तो मानिता को अपने घर की बहु बनाने के लिए संजे को काफी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ा था अब बात करते हैं बॉलीवुड सूपर स्टार सल्मान खान की जो अपनी बेटी की उम्र वाली लड़की के साथ अब जल्द ही शादी करने वाले हैं जी हां कबरे आ रही हैं कि सल्मान खान जल्द ही सुनाक्षी सिनहा के साथ शादी करके घर बसाने वाले हैं जिनके बीच 22 साल का फासला है और इसी के साफ पता चल रहा है कि सुनाक्षी सल्मान की बेटी की उम्र की है जिन से अब ये जल ही शादी करने वाले हैं तो दोस्तों आपके हिसाब से इन स्टार्स का अपने में कम उम्र वाली लड़की के साथ शादी करने का फैसला सही है या नहीं आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें